बानी को गरम होने के लिए रखेंगे लो फ्लेम पे रखेंगे लो फ्लेम पे रखेंगे फ्लेम लो होना चाहिए अब जैसे आप इसका थुदा फ्लेम बढ़ा दें पानी गरम होना चाहिए ताकि इसकी भाब बननी शुरू हो जाएं यह हमारे पास टैलाफिन लेक्स है वाइट में इसके खूलने में करें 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 पानी गरम हो जाना चाहिए अच्छे देखके देख करें करें कि इसके छुट छुटे पीसिस कर लेंगे ताकि वह डाल सके यह जैसे इसमें भी आपने गरम करना है ताकि उसमें आड़ें आप नाइफ लेंगे तो इजली कट होगा यासे करके वैसे तो रहेंगे तो इजली कुछाएं तो इसमें डाल तक है उसमें नाएफ लेंगे यह टते हैं तो आजमें आजय कर दोग है प्रुट आज़ेंगे टताजमें आज़ेंगे तो इसमें बड़के खाएंगे आज़ेंगें कर देख हो गया कि यह देख हो गया कि आप टाल लेंगे तो पर तक आप बर लीजिए क्योंकि में दोगे अटमाटी नीचे हो जाएगा इसमें इतना फूर एक बारी में ले सकते हैं अब आप ये वेसल को आप इसमें आप से टिका दीजिए पानियों पर कि आपके टिक जाएगा इस चीद का ज्यान रहे कि यह पल्टे ना और अराम से इस पर टिक जाए तो वह हीट से मेंट उपती रही है अब देखिए अंदर पानी में बुलबुले बनने शुरू हो गया है और यहां पर हमारी वेक्स भी मेल्ट हो रही है वेक्स मेल्ट होना शुरू हो गी है झाल सुरू हो decrease कि उागए धो भी में में धो रहुआ को कि ओकोशिएव兩ग को है हम इसको जल्दी बेंट होने के लिए इसको पर ते कवर भी कर सके हैं यह जल्दी बहां बंगा है तो मिल्दी कवर कर देने लिए कि देखिए अब यह मैल्ट होना शुरू होगी है अब जब स्टार्टिंग में लीची तो यह पूरा उपर तक भरा हो था आप चाहें तो इसी के भीक में और उपर से उपर एड़न कर सकते हैं बट पहले एक बार इससे पूरा मैल्ट हो जाने के देखिए पानी भी पूरा गरम हो चुका है अब खत्यों पढ़ने लगी है कि ट्रेज अप टू इस बॉइलिंग कॉइंट अब एक स्टार्ट मेल्ट हो जाए बहुत ही अच्छी टेक्निक है एक स्टू पिखलाने की अब जाब आलमोस्ट मेल्ट हो चुगी है अब यह मिसको टूर्पड़ डालनेंगे ट्रेज में देखिए डालते ही कैसे हो यह प्रेज प्रेज मिद्स द्रफबर जामने बनाख़ान आपड़ेगे जमेन में झाल हुजए नहीं कर दो जादा उत पर मत करिएगा यह जाएगा इसे हो जाएगे कर दो जाएगा कर दॉवश। कर दो कर दो दो जाँ कर दो जाएगे प्रूइब टोगकि अिरोग्या में टूझे हैं पाली हैं नहाभगा हैं पाली है? की थो थीत प्रूब कर दोग्या स्यानला है भी उसजया हैं आंक स्वाफिते हैं